हाई फ्रेंड्स मैं हुब अरिश तो आज के हैस्टाइग फार्माओन लेक्चर की सीरीज का टॉपिक का नामे सॉलिड डोसेज फॉर्म और सॉलिड डोसेज फॉर्म अब ड्रग जो कि हमारे इस चाफ्टर का सबसे पहला पार्ट है बाकि सभी पार्स की लिंक्स आपको उप जोईन कीजें वापर आपको फ्री लेक्ट की रेगूर्लिंक और वापर जो भी स्टडी मैट्रियल भी होता है वो भी सब कुछ ना मिलता रहता है तो जाएं कीजे और अपने सभी दोस्तों को भी उसमें जोइन करने के लिए बोल देना जैसे कि उनको भी फायदा हो जाए से वो स्लीं उनीत स्वेघ़े बोलों मतलब क्या कि उसकों काउंट कर सकते हैं वन टू-टू-टी स्थी तरह से उसको तो इनीत डोसेश फोर्म अब dar से कैप्सूल से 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 पावडर से यहाँ पर हम टैबलेट कैलकुलेट कर सकते हैं कि 10 टैबलेट है चार कैप्सूल है एक पील है दो सचेट से तो इस तरह कि जो विए डियूट डोसेस फॉर्म एविलेबल है फेंड ड्रॉग जार टुब अड्मिस्टर ओरली इंड्राइ स्ट है is tablet and capsule are more the most convenient dosage form मतलब क्या है कि जब भी हम dry state में कोई भी ड्रग अड्मिस्टर कर रहे हैं तो वहाँ पर tablet और capsule जो भी होते हैं बहुत easiest और convenient form convenient or doses form है पेशंट के लिए they are effective and patient have no problem in their handling and administration administration मतलब क्या वो effective भी होते हैं और उनको एडमिस्टेट करने के लिए पैटिंट को ज़्यादा प्रॉब्लेम भी नहीं होता सम सॉलिट सम सॉलिट सर पैक्ट इंड सप्लाइब बल्क पाउडर मतलब कुछ सॉलीड डोशीज फॉर्म होते है उसको हम क्या करते बल्क पाउडर में उसको पैकिंग और सप्ला के सब्सक्राइब करने के लिए क्या किया जाता है फिक तुट पाउदर कि कोलगेट का पूरणा ब्रांड की जो भी टूट पेस्ट है ना भी तूट पेस्ट पाउडर फॉर्म में भी कुछ मिलता था कोलगेटी टूटपेस्ट अगर आपने उसको यूज किया है या देखा है तो कमेंड बॉक्स में जरूर पाता ना जो भी पाउडर फॉर्म में एक टूटपेस्ट आती थी कोलगेट की वह एक एक्जामपल यहाँ पराज सकता है पाउंडर का बल्क पाउ फार्मसोटिकल फाउडर ऑवादर है जिसका हम यूज करते है लिए हो क्या होो के ऐख चोटी होटी चोटी पाउडर का जो भी फाईलिड़ इक्छीमिकल ड्राइड यह Вот होती है lodge किमिकल थाईजमपल दो कि जो भी ड्रग होगा उसको पाउडर फॉर्ममें उसको मिसक्स कर आये पूरू उसको फार्मसेटिकल पॉड़र और है उसको हम पाउटर फार्मicias बोलते हैं इसके लेसे पैसे इन फेन सिर्ग और है यह तो कि फार्मसेटिकल पॉड़र है ऊनों का जदिकेशम को से नंगोंचना यह mixture of finely divided drug और chemical in dry form मतलब किया है कि यह mixture pharmaceutical powder किसका drug का या chemical का dry form में तो powder आपको सबको सबको आपकी सब के well known है या family powder के साथ उसी को definition के साथ यहाँ पर देखा है there are solid-doses form of medicament which are meant for internal and external use, they are available in crystalline and amorphous form मतलब किया जो भी solid-doses form of medicament है कोई internally भी और external ली भी यूज़ करते इस Fiveter 5 को अबड़े Rory इन क्रिस्टल मैं अर्पर्म में बीक्रिस्ट्ल stuffie by क्रिस्टल Joo gotta क्भक्स मोझे बताना की क्लाइक क्रिस्टल इनu फॉर्म मतलब मतलब क्या दो नभी एविले क्रिस्ट आनब होते हैं याई इंपोर्टन टोल इन फिजिकल चिमिकल और बायोजिकल प्रॉपरिटिस ऑप दोसेज फ़र्म मतलब क्या है कि जो भी पाउडर के साइज होगी आपने देखा होगे प्राउडर अलग-अलग साइज में मिलती जो मतलब बहुत फाइन पाउडर होती है मौडरेट पाउडर हो इस उसकी कि तैया अपर इस एक चेंज होता है इस बाउडर की साइज ऑगी पार्टिकल साइज हो बहुत इमपोर्टन और रिलेशनशिफ है पार्टिकल साइज का डेलोशन में थेरापोटिक इफिकसी हों नग्मतलब ऐसबॉट चेंघ यहाटो फोगा और पॉट बहुत स जल्दी हो जाएंगा अगर उसके साथ बड़ी है तो आपको प्राउडर समझ में आगाए प्राउडर्स क्या है तो अभी दखते हैं प्राउडर्स के आइड बटीज सका है और फोलटेश दौसिस फ़र्म अबाउडर्स के बाउडर्स को कि वह pres μα Fig gi अमारत पाउडर मेडिकामेंट डिपेंडिंग अपाउडर की पाउडर चाहिए उसके उस मेजर करकर डायरिकली दे सकते हैं के लिए बहुत हो इजी जाता है देने के लिए और बहुत कम होती है एक इसका एडवंटेज से अंसेट पैक्शन और पाउडर ड्रग इस रैपेड अस कंपेड तो दो अधर सॉलिटोसेश फॉर्म एक्शाम टैबलेट कैप्सूल फिल्स दूट स्मॉलर पाउडर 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 इंगेट डिजी लिए इसका इंक्रीज दा ब्लड कॉंसेंटरेशन इंद शॉर्ट टाइम एंस ड्रग एक्शन इस प्रोडूस्ट इन शॉर्ट स्पिरिट मतलब क्या कि इसके एक्शन जो भी होती ओधर डॉसेश फॉर्म मतलब इसकी टैबलेट एक इससे पाउडर की जो भी आक्शन बहुत बहुत ब इसलेगी तो ब्लड को इसका इस गाएगी तो ब्लड में जाकर इसे पाउडर साइज इसले पाउडर की आपने आपके बॉडी फ्यूद में बहुत बहूट हो हो जाएगी तो ब्लड में उसका कॉंसेंट्रेशन बहुत जल्दी इंक्रीज हो जाएगा और शौर्टर प्रेड में जो भी उसका एक्षन है वो शो करेगा और एक्षन बहुत जल्दी दिखाएगा ड्यूट पार्टिकल साइज एक उसका एडवंडेज जैसे लार्ज इते advantage अथा ठखाएग कोई सब् clown कि साथ मिक इंद के साथ मिध्डा पाउडरस लेने होते ने सिंक RAM है भाषण को देते हैं पाउडर्स तो आपने देखो होगे ओ बहुत ईसल्च कि सिंप्ली क्या होगा दो चमद कितने कॉंटिटी बता ही उतनी कॉंटिटीव पानी में दूद में दालो किसी ओल लिक्यूड में डालो और कंजीम कर लो मैक्जिमम आउमाइंट आपको पाउडर ईजीली हम कंजीम कर सकते एक उसका एडवनटेज से और और एक आडवनटेज का एक पाउडर एक सिंग्नारी आंपाउडर इक ने दूख़रे के लिए यह सकते मिलते पाउडर आर्म हमाईटी पाउडर अ क्वाटनेज टेक्निक्स मतलब पाउडर एकोनोमिकल होती है बहुत सस्ते मिलते हैं एक पाउडर बनने के लिए बड़े-बड़े मशिन की ज्यादा मशनरी की जरूरत नहीं होती वहाँ पर और में इंपोर्डन्ट की प्रोसेस बहुत कम होती है पाउडर पर एस कंपेड़ों बाकी सब्सक्राइब उनके ल प्रोसे बाकी सब्सक्राइब नहीं करने कोई उसका पैकेजिंग भी होगी तो पाउडर के बहुत इजी होती है बहुत कम मशनरीच की जरूरत होती है बनने के लिए खर्च कम आता है तो उसकी आज कंपेड़ टू करी देन लीकुड लूसेस फॉर्म का अडर होता है अगर बॉटल गिर गए लिकेच हो गाया तो कोई प्राब्लम हो जाएगा पर प्रॉड़ का बहुत इजी वह हम कई भी उसको क्यारी कर सकते है तो हर चीज को फाइद होती है दूसके साद उसके नुश्कान भी होते हैं इसके चाहिति बारे में जानते हैं अगर बहुत खराब ट दिशाड्मैजेंग य कंद डिलीोफियर देख कि उनStig lick इसको पिक निक्रहो मणुञ सकते सब्सक्राइब लागा ऊड़ भीयर श्यन्च फॉर्ट पिक वे मिश्स मे estas you सब्सक्राइब अगर हीट हो गई कोई थंडी हो गई मतलब कूल टेंपरेचर होट थोड़ा भी अगर टेंपरेचर का उपर निचे चेंज नहीं कर सकते हैं उसमें कुछ रियक्शन हो जाती है कुछ प्रॉब्लेम हो जाता है उसके वज़े से अफेक्ट हो जाता है उस करने के लिए उसको मेजर करने के लिए इसमें बहुत प्रॉब्लेम होता है मतलब प्रॉड्र को मेंजर करने के लिए के लिए मेजर करने फोटा है इसकास कश्बीन नेक्स्ट आपके कि जब भी हम पाउडर मनाते हैं उस वक्त क्या होता है कि पाउडर बहुत लॉस हो जाती है मतलब थोड़ा पाउडर मतलब मतलब बहुत सरी पाउडर क्या होती है कि वहाप पर वेस्ट जाती है जिसको हम आवएड नहीं कर सकते है देरफोर वाइल कालकुलेटिंग दे कॉंटिटी ओप इंग्रेडेंट कालकुलेट वन मोर एक्स्ट्रा दें देर रिक्वायर मतलब हमें दस बनाने हैं तो हम क्या करें कि 11 पाउडर कभा पर क्या लेंगे पूरा वहाप पर उसका रॉम अट्रिल लेगे और ड्रॉग्स ल बनाने के वक्त बेसिक उसके थिंग यह दो डिस्पेंसिंग बैलेंस और नौट से वेरी संसेटिव देट इस दिफिकल्ट वेए कॉंटिटी लेस देन तूग्रें और हंट्रीड में जून दिस्पेंसिंग मतलब डिस्पेंसिंग वेलेंस बहुत संसेटिव नहीं होता हो 100 जिसे कम जो भी है उसको वेट करना बहुत उसको मिश्किल होता है वे नहीं कर पाते हैं 100 जिसे देर्फोर कॉंटिटी इस वेएंग लेस देन तूग्रें नहीं हो वेएंग बैलेंस पर तो आपको आपको आपर क्या करना है कि कुछ सुटेबल जो भी उसका डालूंट होग जिससे देलूट करेंगे हम उसको और किसी ड्रकों वहाँ पर डालेंगे जिसे कि वह 100 जिसे आगे आ जाया 100 एम जी तक आजाये उसको मिक्स करने के बाद फिरो मेजरेबल कॉंटिटी हो जाएंगे जैसके हम उसका डिसाड़मंटिज देखा था इसके मीच हम नहीं तो डि इसके में अगर लाक्टोज शुटेबल हो जाता है तो 50 एमजी डाल दो तो 100 एमजी क्या हो जाएगा फिर आपको मेजर कर पाए उसको नेक्स्ट को प्रोसे उसमें क्या भी आपने मिक्स कर दिया उस पावडर को मेजर कर लिया क्रिस्टलाइन सबस्टन्स आर पावडर appropriately and then add required quantity of each ingredient इसको separately क्या कर ना पहले वे करना है और बाद में required quantity of each ingredient क्या करने है वे करनी है सो मिक्स अल इंग्रेडियंट इन एसंडीं और ओडर आप देर मतलब क्या है और वेट मिक्स थूली तु फॉर्म वोजी में म्तलब क्या करना है कि आपके पास चाहर पाउडर उसमें 20 ग्रम में 30 ग्रम क्राइब में 50 ग्राइब तो आप क्या करें कि 20 ह outta पहले लेगे थिर्टि ग्राम बाद मेझे फोट्य ग्राम और सबसे लास्ट में सब से भाड़ीBrien अत्रीक मौटर से और लिल्याय और सबसुद्विद अक्तार में रहे लिए और बहुत मिंस्द्रणा है जब तक